हाय दोस्तों, नमस्कार। ये वीडियो है आप में से उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो SBI क्लर्क को टारगेट कर रहे हैं कि अपकमिंग SBI क्लर्क के एग्जाम को हमें देना है। तो उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि अब तक SBI क्लर्क की क्या-क्या कितनी कट ऑफ गई है, जिसके हिसाब से हम प्रिपरेशन करेंगे और उस हिसाब से हम टारगेट भी करेंगे कि इतना अटेम्प्ट तो होना ही चाहिए और उस अटेम्प्ट के लिए हम प्रिपरेशन भी करेंगे, है ना। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, SBI क्लर्क है तो एक क्लरिकल लेवल के एग्जाम जितने भी होते हैं ये सारे के सारे स्टेट वाइज इसमें वैकेंसी निकलती है और इनकी कट ऑफ भी स्टेट वाइज ही होती है। तो इसमें हम स्टेट वाइज ही देखेंगे। तो सबसे पहले लास्ट ईयर क्या क्या कट ऑफ गई उसको देखते हैं। तो देखो SBI क्लर्क प्रीलिम्स की कट ऑफ है 2022-23। एक बात और बता दूं जो SBI में डिफरेंट है, आईबीपीएस में नहीं होती, वो ये है कि जब आप SBI क्लर्क और पीओ कोई भी एग्जाम देते हो तो प्रीलिम्स का जब आपने एग्जाम दिया तो यहां पर सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती, यहां पर सिर्फ ओवरऑल कट ऑफ है। मतलब इसका यह है कि इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग ये तीन सेक्शन आते हैं। आपको इसमें इंडिविजुअल हर सेक्शन में पास होने की जरूरत नहीं है, हर सेक्शन की कोई कट ऑफ नहीं आती। बल्कि आईबीपीएस क्लर्क और पीओ का एग्जाम दोगे तो वहां ऐसा होता है। यहां पर आपको ओवरऑल कट ऑफ आती है कि टोटल आपका स्कोर कितना आया, ठीक है। तो इसकी कट ऑफ भी आपको टोटल ही दिखेगी। तो अब ये लास्ट ईयर को हम देखें तो अपने पास ये जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जितनी अपने पास है उसके हिसाब से देखते हैं। आप मुझे ये भी आप कमेंट करके बताइएगा सारे के सारे बच्चे कितने बच्चे हैं जो इस वीडियो को टारगेट कर रहे हैं, SBI क्लर्क को टारगेट कर रहे हैं और आप किस स्टेट से हैं उसके हिसाब से दोस्तों आपको पढ़ना होगा। जैसे आप असम से तो वो 69.25 कट ऑफ गई थी, ये जनरल की है। छत्तीसगढ़ 72.75, गुजरात 72.25, जम्मू 77। अब सुनो, मैं एक बार ऐसे करके आगे बढ़ाता हूं, एक बार आप अपने हिसाब से देख लेना आप किस स्टेट में आते हैं, उसको थोड़ा ऊपर करते हैं। ये देखो वेस्ट बंगाल तक है, यहां से कर्नाटका 64 है, 0.50, ये 68 है, 74 है, या 80 है। पंजाब तो दोस्तों 80 है और आप यहां पर देखो सबसे ज्यादा अभी तक 80.75 है जो कि पंजाब की कट ऑफ है। अच्छा ठीक है, हमें ये समझ में आ गया। तो ये जो है हमारे सामने मोटा मोटा हमने देखा पिछले साल 80.75 कट ऑफ गई थी 100 में से। इसका मतलब ये देखो, अगर आप जिस भी स्टेट में उस स्टेट में वैकेंसी कितनी है, साथ ही साथ उस वैकेंसी के अगेंस्ट कितने कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा देखो रोल मैटर करता है। चलो हमने ये देख लिया प्रीलिम्स में, अब आपके दिमाग में आ गया यार 80 के आसपास तक चल रहा है, हालांकि कम वाली स्टेट्स भी है बट 80.80 भी है, है ना। अब आओ दोस्तों ये मेंस में, यही आप देखो तो SBI क्लर्क मेंस की कट ऑफ 2022-23 की। अभी मेंस की कट ऑफ क्या होगी, 200 मार्क्स की होती है, उसमें से निकल के आती है। तो उत्तराखंड है, जैसे जनरल की कट ऑफ हम देखते हैं ये 83 है, ये 72 है, छत्तीसगढ़ 77.25 है, अभी 83 सबसे ऊपर थी, हरियाणा में 85.5 है, है ना। यहां आ जाओ 85.75, हिमाचल प्रदेश में उससे भी ज्यादा है, और बाकी आप अपने अपने स्टेट के अकॉर्डिंग देख लो। और आगे बढ़ो देखो 72 सबसे ज्यादा वही थी, कहने का मतलब 85.75 भी जा सकती है। अब आपको लग रहा है यार कि कट ऑफ तो है, क्या इससे भी ऊपर कभी कट ऑफ गई होगी? 100 के आसपास भी कभी टच करी होगी? तो हाँ, ऐसी भी सिचुएशन आई कि 100 के आसपास भी टच की है। इसके पीछे कई सारे क्राइटेरिया होते हैं। एक तो ये भी होता है कि जब कहीं पर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा हैं और वहां पर एग्जाम का पेपर भी थोड़ा इजी आ गया तो अटेम्प्ट ज्यादा हो गए वहां और वैकेंसी कम हो गई, तो कट ऑफ ऑटोमेटिकली हाई चली जाएगी, है ना। अभी तो हमने देखा 2022-23 का, तो हमें समझ में आ गया प्रीलिम्स में 80 के आसपास है और मेंस में भी वो 85, 86, 87 के आसपास है। हमें इतने के आसपास करना दिमाग में ये हमने रखा मोटा मोटा। आ जाओ जरा 2021-22 में देख लो दोस्तों, 21-22 में ये कट ऑफ जा रही है प्रीलिम्स की। अभी फिर से प्रीलिम्स की बात करें, अब देखना किसकी ज्यादा जा रही है, 66, 69 यहां ज्यादा हो गई, 0.25, 83 दिल्ली की गई थी। ओके ओके ओके, अभी सबसे ज्यादा 83 यहां दिल्ली की गई है। और आगे आ जाओ, 83 सबसे ज्यादा वहां गई, यानी कि अब आपने देखा पिछले साल भी और इस साल भी उतने के आसपास की ही कट ऑफ है, ठीक है। प्रीलिम्स का आपको मालूम पड़ रहा है पिछले दो साल तक तकरीबन कट ऑफ उतने के आसपास ही रहे, 80-85 के आसपास। ओके, अब आगे बढ़िए, अभी प्रीलिम्स थी, मेंस पे आ जाओ, 2021-22 के मेंस पे 86.25, 88 आसाम की गई थी, 94.75 छत्तीसगढ़ की गई थी, आप 99.5 हिमाचल प्रदेश की गई थी। अब 99.5 है, आप सुनते जाना, 90, 99.5, देखो अभी ठीक है, ये वाली आ गई, चलो 99.5 सबसे ज्यादा है। अगर आप देखो 95, 95, 94, 90s के लाइन में बहुत सारी स्टेट्स में, इसका मतलब ये 2021-22 में वैकेंसीज जो थी वो तो थी, ठीक है, चलो थोड़ी कम हो ज्यादा अलग बात है, नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा रहे होंगे या फिर पेपर का लेवल थोड़ा आसान भी आया होगा, ये सारे के सारे फैक्टर हैं। इसका मतलब आपको 100 के आसपास भी आपकी कट ऑफ जा सकती है अगर पेपर थोड़ा ऐसा आया जहां पर स्टूडेंट ने ज्यादा अटेम्प्ट किया और वैकेंसी कम है, दिमाग में अब रखा, ठीक है। प्रीलिम्स तो तकरीबन वही है, लेकिन मेंस की कट ऑफ में वेरिएशन देखने को मिला। और एक साल पीछे आते हैं दोस्तों हम 2020-21, अभी सिर्फ ये यूआर लिखा है, यूआर का मतलब होता है अनरिजर्व्ड कैटेगरी यानी जनरल कैटेगरी। अब देखो इसका लिखा है प्रीलिम्स की कट ऑफ है 2020-21 में, देखो अब देखना 68 है, 20-21 में आए, 68 के बाद बढ़ी है तो 76.25 है, ठीक है, और आगे आ गए 77.50 आया, ठीक है, हो गया। तो यानी ज्यादा से ज्यादा 77.50 उस पहले तो और कम थी। तो प्रीलिम्स में आपको एक थोड़ा थोड़ा आइडिया मिल रहा है 85 के ऊपर के आसपास नहीं है, उसी के अराउंड है, क्योंकि यार 100 में से भी 85 आ जाएगा तो बहुत नहीं आ जाएगा। और सुन के चलो, असल में होता क्या है, प्रीलिम्स एग्जाम जो होता है कंपैरेटिवली इजियर होता है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस वहां स्टूडेंट्स के ज्यादा अटेम्प्ट होते हैं, तो वहां पर कट ऑफ भी हाई चली जाती है, ठीक है। अब इसी में मेंस में आ जाए, 2020-21 में मेंस की कट ऑफ है। आप देखो जनरल की कट ऑफ से देखेंगे 86.75, 90, 91 आ गई, ठीक है। देखते जाना आपकी जिस भी स्टेट से है, अब आप यहां पर आओगे 98.75, यानी कि मेंस की कट ऑफ पिछले साल ही बस कम थी, उससे पहले और उससे पहले दोनों में मेंस की कट ऑफ यहां गई थी। दिमाग खुला रखना है, इसका मतलब हो सकता है पेपर का लेवल अगर उस टाइप का हुआ, सिचुएशन वैसी बनी, कैंडिडेट्स, नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अप्लाई कर रहे हैं अगेंस्ट द वैकेंसीज, तो वो सारी चीजों में बनाई जाए तो ये कट ऑफ भी जा सकती है। दिमाग में ये बिल्कुल मत सोच के चलना हमारे अटेम्प्ट कम है, ठीक है इतने में हो जाएगा। हमें पहले से प्रिपेयर हो सकते हैं अगर हम तो बढ़िया से प्रिपरेशन करें, हर वो ताकत लगाए जो जरूरी है। अब आ जाओ 2019 की, ये प्रीलिम्स की कट ऑफ आ गई दो हज़ार उन्नीस की, यूआर मतलब अनरिजर्व्ड। आप देखो सबसे ज्यादा में 75 आ गया, ये 76.25 आ गया, 81.75 है जम्मू एंड कश्मीर की, ठीक है 81.75 है, 81.75 है। आप देखते जाओ अपने अपने स्टेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। आप अपनी देखो पंजाब में गई थी 102 पॉइंट, सॉरी ये तो मेंस आ गया, प्रीलिम्स की कंप्लीट हो गई। तो प्रीलिम्स में आप देखो तो ज्यादा कितनी थी अगर 81.75। अगेन प्रीलिम्स वैसा ही बना हुआ है 2019 से अगर पिछले साल 2022 तक देखा जाए, 19, 20, 21, 22, चार सालों में प्रीलिम्स सिमिलर सिमिलर बना हुआ है। कितना क्लैरिटी मिली एनालिसिस से। मेंस में देखो अंतर आता है, मेंस में आए देखो मेंस तब कितने हिसाब से गया था, मेंस में आओ जरा, ये मेंस आ गया 102.75 पंजाब, देख लो भाई पंजाब वाले लोग सभी लोग 102.75 गई थी। अब देखो 99.75, 98, 85, 97, 103.25 हरियाणा, 97, 99, 94, 97, 96। इसका मतलब ये हर बार कट ऑफ इसी के आसपास ही आ रही थी, है ना, इसी के आसपास ही हर बार कट ऑफ बन रही थी। वो तो बस जस्ट पिछली साल की बात थी कि हमने देखा कि जो कट ऑफ थी वो कम गई थी, वो सिर्फ पिछले साल की बात थी। समझ गए ना। अब दिमाग में क्या है कि हो सकता है इस बार फिर ऐसी कट ऑफ जाए, हमारा स्कोर अच्छा होने के लिए हमारे अटेम्प्ट अच्छे होने जरूरी है और उसके लिए पढ़ाई करना जरूरी है। दोस्तों मेरा नाम Vishal Parihar है। अगर आप यहां तक बने हुए हैं इसका मतलब आपको इंटरेस्ट तो है ही। मैं पढ़ाता हूं दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज। पिछले दोस्तों 10 सालों से मैं इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ा रहा हूं, तकरीबन 10 साल, पूरे 10 हुए नहीं है, मैंने बस लिख दिया है 10 साल, 9 साल हो चुके हैं। तो आपको अपने इस एक्सपीरियंस से मैं आपको यह बता सकता हूं कि क्या पढ़ना चाहिए जिससे कि इस एग्जाम में स्कोर सही हो पाए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। अगर आप पढ़ना चाहते हो, इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहते हो, आप Unacademy पर प्लस का सब्सक्रिप्शन लेकर मुझसे पढ़ सकते हो, ठीक है। बाकी यूट्यूब पर भी पढ़ सकते हो आप। तो आपके लिए ये फाइल मैं आपको दे दूंगा, इस फाइल को डाउनलोड कर लेना। दो बैचेस हैं मेरे दोस्तों, एक बैच का नाम है Editorial 365 बैच, आप इसको ज्वाइन कीजिएगा, जो डेली दोपहर 2 बजे क्लास चलती है 2 पीएम पर। एक क्लास चलती है दोस्तों स्पेशली मेंस के लिए, आपको मेंस अभी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिकली सब उसी में हो जाएगा। मेंस तो उन लोगों के लिए जो स्पेशली मेंस की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आप इस बैच को ज्वाइन कीजिएगा। मैंने कुछ यहां पर एफएक्यू बना रखे हैं, आप इसकी फाइल को डाउनलोड करके देख लेना कि मेरी जो टीचिंग है उसमें क्या चीज अलग है, वो आप देख सकते हो क्या क्या है। सारे के सारे मैंने एफएक्यू बना रखे हैं, ये मैं अभी दिखा नहीं रहा हूं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, आप खुद से पढ़ लेना। मेरा स्पेसिफिकली बताने का मतलब ये, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो इस क्लास में पढ़ सकते हो, Editorial 365 वाले इस बैच में मेंस में पढ़ना है तो आप यहां पढ़ सकते हो।
अभी Unacademy का एक ऑफर भी चल रहा है। ऑफर ये चल रहा है कि अगर आप अभी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो इस कोड का इस्तेमाल करना AVP, और इससे क्या होगा, एक तो फी में डिस्काउंट मिल जाएगा और 3459 इतनी फी हो जाएगी डिस्काउंट के बाद। और इसमें अगर आप लोगे सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन तो सिक्स मंथ्स और एडिशनल वैल्यू आपको मिल जाएगी। कहने का मतलब है इसी फी में आपको 12 महीने का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है और ये सब्सक्रिप्शन आपका लेने का जो ऑफर है वो 14 अक्टूबर तक है, 14 अक्टूबर तक है। तो आप दोस्तों इसका बेनिफिट उठाइएगा जो भी बच्चा कहीं भी रह रखा है। बाकी आप कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कितने बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक है, बिल्कुल एकदम जीरो है, तो उनके लिए दोस्तों यही वीडियो है। आप किस स्टेट से देख रहे हैं, किस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं, ये आप बताइएगा। और आपकी कोई सवाल इसके अलावा है वो कमेंट करके बताइएगा, तो दोस्तों मैं आपके लिए वीडियो जरूर जरूर बना दूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, wish you all the best, मिलते हैं आपसे अपनी क्लास में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, जय भारत।